नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Niraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। मित्रों, आज की जो ये क्लास है इसमें हम लोग समसामयिक कलाकार देखेंगे, सम सामयिक कलाकार देखेंगे और इसमें हम लोग कुछ महत्वपूर्ण कलाकारों के बारे में बात करेंगे। आज कौन सा दिन है आप जानते हैं कि आज जो है सात अप्रैल है, सात अप्रैल है। और सात अप्रैल को हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, तीन या चार महत्वपूर्ण कलाकार, चार कलाकार देख लो। एक तो जे एम अहिवासी को देखेंगे, दूसरा हम लोग के माधवन को देखेंगे, तीसरा बी सी गुई को देखेंगे, रचना इनसे पूछी जाती है बी सी गुई से, और चौथा जो हम लोग राम गोपाल विजयवर्गीय को देखेंगे। तो राम गोपाल विजयवर्गीय भी आप लोग देख लीजिएगा, जिनकी बहुत अच्छी रचना है, तीन पनिहारिन, तीन महिलाएं, रागनी तोड़, तोते की मंत्रणा, नाग पूजा, बहुत अच्छी रचना है। तो थोड़ा शॉर्ट वीडियो होने वाला है, लेकिन अच्छे से आपके जो है दिमाग में बैठने वाला है। मित्रों, एक सौ अड़तालीस फतेह करना है तो उसके लिए आपको मेहनत करना होगा, ईमानदारी के साथ दिन रात एक करना होगा, तब जाके काम बन पाएगा। आप जानते हैं समसामयिक कलाकारों से लगभग सत्तर पचहत्तर क्वेश्चंस तक पूछ लिए जाते हैं। एक सौ पच्चीस क्वेश्चंस का सेट होता है। अगर साठ, पैंसठ, सत्तर या पचहत्तर क्वेश्चंस एक टॉपिक से आ जाए तो वो टॉपिक आपको अच्छे से तैयार करना चाहिए, मेहनत करना चाहिए। मैं मानता हूं आप लोग मेहनत करने के लिए तैयार हैं, प्रतिबद्ध हैं और निश्चित रूप से आप लोग दिन रात एक कर रहे हैं। आइए देरी न करते हुए क्लास की तरफ बढ़ेंगे। क्लास में पहला नाम आपका दिया गया जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी, जे एम अहिवासी शॉर्टकट में इन्हें कहा जाता है। जे एम अहिवासी का जन्म खूब पूछा जाता है, मृत्यु खूब पूछी जाती है। जन्म इनका उन्नीस सौ एक में होता है, मृत्यु इनकी उन्नीस सौ चौहत्तर में होती है। जन्म कहाँ पे होता है? यही आज का नंदगांव वाला गोकुल, गोकुल मथुरा में इनका जन्म होता है, उत्तर प्रदेश में स्थित। बात करें मृत्यु की, उन्नीस सौ चौहत्तर में इनकी मृत्यु होती है, जो बाबा विश्वनाथ की नगरी है, आप जानते हैं बनारस। बनारस में जो है इन्होंने अंतिम सांसें ली हैं, बनारस में इनकी मृत्यु होती है। जे एम अहिवासी की हम लोग बात करते हैं, इनकी बहुत अच्छी अच्छी रचनाएं हैं। चूहा बिल्ली हो, चवरधारणी हो, संदेशवाहक हो, महाभारत लेखन हो, गंधर्व संगीत हो, प्रेम संगीत हो, सुभद्रा और अर्जुन हो, ये सारी रचनाएं इनकी आती हैं। तो ये सब हम आगे बात करेंगे, लेकिन उसके बाद जो बात आती है मृत्यु के बाद, जो उन्नीस सौ चौहत्तर में बनारस में मृत्यु और जन्म आप जानते हैं कि गोकुल मथुरा में हुआ है उन्नीस सौ एक में। आगे बात करें तो जे एम अहिवासी यूनेस्को द्वारा आयोजित प्रदर्शनी में अहिवासी के प्रख्यात चित्र है मीरा। मीरा का मेवाड़ त्याग ये खूब पूछा जाता है, बहुत छपता है। डिपार्चर ऑफ मीरा को पहला पुरस्कार मिलता है यूनेस्को द्वारा आयोजित प्रदर्शनी में। तो याद रखना मीरा का मेवाड़ त्याग रचना किसकी है? जे एम अहिवासी की है। पूछा जाता है क्वेश्चन खूब छपा है। अगला पॉइंट आता है जे एम अहिवासी द्वारा रेखा चित्र का संग्रह रेखांजलि नाम से किया गया है। रेखांजलि चित्र श्रृंखला किसका है मित्रों? तो रेखांजलि चित्र श्रृंखला की अगर बात होती है, चित्र श्रृंखला है या फिर चित्र संग्रह है, तो ऐसा दृश्य जो है जे एम अहिवासी के छवियों में आपको दिखाई देता है, जे एम अहिवासी के चित्रों में दिखाई देता है।
आगे हम लोग बात करें तो अगला महत्वपूर्ण नाम आता है आपके सामने जो है पूछा जाता है, जे एम अहिवासी ने राष्ट्रपति भवन, संसद भवन उत्तर प्रदेश और विधानसभा भवन में भित्तीय चित्रकारी की है। तो जे एम अहिवासी ने कहाँ कहाँ कलाकारिता दिखाई है? एक तो राष्ट्रपति भवन जो न्यू दिल्ली में है वहाँ पे दिखाई, दूसरा संसद भवन जो न्यू दिल्ली में है वहाँ पर दिखाई, तीसरा पॉइंट आता है यूपी का विधानसभा। यूपी का विधानसभा 404 मेंबरों वाला है, इस पे भी इन्होंने भित्तीय रचना की है, यानी दीवारों पर चित्रकारी की है जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी। याद रखना, हो सकता क्वेश्चन पूछ ले यूपी विधानसभा में जो है भित्तीय रचना किसने की है, तो जे एम अहिवासी नाम हो सकता आ जाए। आगे बात करेंगे, अगला पॉइंट आता है जे एम अहिवासी ने अजंता, एलोरा, एलिफेंटा, बाघ, बादामी, सित्तनवासल गुफाओं के चित्रों की अनुकृतियां बनाने का कार्य भी किया है। तो लगभग जितनी गुफाओं के नाम अपने देखे, सित्तनवासल हो, बादामी हो, बाघ हो, एलिफेंटा हो, एलोरा हो, अजंता हो। अजंता, एलोरा और एलिफेंटा आप जानते हैं कि ये महाराष्ट्र वाली हैं, बाघ आपका धार जनपद मध्य प्रदेश वाली है, जबकि आपकी ये बादामी गुफा कर्नाटका वाली होती है और जो आपकी ये सित्तनवासल है ये तो तमिलनाडु वाली होती है। तो इन सब पे अनुकृतियाँ बनाने का काम जो है जे एम अहिवासी ने ईमानदारी के साथ किया है। नाम याद रखना, बहुत सारे लोग इसमें कन्फ्यूज आ जाते हैं। अगला पॉइंट, जे एम अहिवासी भित्ति चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध हैं। तो भित्ति मतलब होता है दीवाल, दीवालों पे चित्रकारी के लिए जे एम अहिवासी फेमस हैं, इसीलिए इन्होंने काम कहाँ कहाँ किया है? राष्ट्रपति भवन में किया है, संसद भवन में किया है, यूपी विधानसभा में किया है। आगे बात करते हैं, फिर वही क्वेश्चन आ गया, मीरा का मेवाड़ त्याग नामक चित्र भारत सरकार ने खरीद कर चीन सरकार को भेंट किया था। तो मीरा का मेवाड़ त्याग जो रचना है ये जे एम अहिवासी से खरीदी गई है, भारत सरकार खरीदती है और चीन सरकार को जो है इसे गिफ्ट करती है। तो चीन वाली गवर्नमेंट को इसे गिफ्ट किया जाता है भारत सरकार की तरफ से। आगे बात करेंगे मित्रों, अगला पॉइंट आएगा जे एम अहिवासी ने कला शिक्षा। मित्रों खूब पूछा जाता है कलाकारों की कला शिक्षा कहाँ से हुई। तो जैसे महत्वपूर्ण कलाकार हैं, भित्तीय रचनाकार हैं, आप जानते हैं मथुरा गोकुल में जिनका जन्म होता है वो हैं जे एम अहिवासी। तो ये कला की शिक्षा कहाँ ग्रहण करेंगे? नाम इनका जे एम अहिवासी है, जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी है। तो जैसे जे से स्टार्टिंग हो तो जे से आप कॉलेज का नाम भी ढूंढना और उसमें एक नाम आएगा जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स। तो जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स जो आपका मुंबई में है वहीं से ये कला की शिक्षा पूर्ण करते हैं, यानी ग्रहण करते हैं। अगला नाम आता है जे एम अहिवासी को बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में चित्रकला विभाग हेतु जो है या चित्रकला विभाग की स्थापना हेतु कब आमंत्रित किया गया? 1957 में। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी को बी एच यू प्रांगण, बी एच यू में जो है चित्रकला विभाग की स्थापना के लिए बुलाया जाता है, आमंत्रित किया जाता है। तो ये बात जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी से जुड़ी हुई थी। अब इनकी कुछ अच्छी अच्छी रचनाएं हैं, जैसे आप देख लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, बिल्कुल याद कर लेना मित्रों, रट डालना, छूटना नहीं चाहिए। मीरा का मेवाड़ त्याग रचना किसकी है? जे एम अहिवासी की है। सुभद्रा अर्जुन रचना किसकी है? जे एम अहिवासी की।
मार, मार कामदेव का जो है पर्यायवाची होता है, तो मार रचना किसकी है? जे एम अहिवासी की है। प्रेम संदेश की बात हो जे एम अहिवासी लगाना। मैया मैं नहीं माखन खाऊं, ऐसी रचना किसकी है? जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी की है। गंधर्व संगीत की अगर बात होती है जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी की है। महाभारत लेखन की अगर बात होती है जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी की है। संदेशवाहक की अगर बात होती है जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी गाना। आगे अगर बात करते हैं तो चवर धारणी रचना किसकी है? चवर धारणी रचना बहुत अच्छी रचनाओं में शुमार है और जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी ने बनाया है मित्रों। अगला नाम आता है चूहा और बिल्ली रचना। चूहा और बिल्ली जैसा चित्र किसने बनाया है? जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी ने बनाया है, जो गोकुल मथुरा वाले हैं। ठीक है, तो इतना रचना अगर आप याद रखते हैं तो अगर जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी से क्वेश्चंस बनेगा आपका काम हो जाएगा। हो सकता है पूछ ले यूपी विधानसभा में चित्र रचना किसने मेंटेन किया है, तो आप जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी का नाम लगाना। आगे बात करें, अगला एक महत्वपूर्ण नाम आएगा। रचनाओं पे आप विशेष जो है नज़र बना के रखना मित्रों। अगला नाम आता है के माधव मेनन का। उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी तक इनका कार्यकाल होता है। कोंडा गुल्लूर के माधव मेनन का जन्म कब हुआ? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ। कहाँ पे हुआ? केरला में हुआ। केरला में एक कलाकार का और जन्म होता है जो है अठारह सौ अड़तालीस में, उनतीस अप्रैल अठारह सौ अड़तालीस को। नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में छाप देना। अगला पॉइंट आता है के माधव मेनन अन्ना मल्लाई यूनिवर्सिटी में विभागाध्यक्ष भी रहे। अन्ना मल्लाई यूनिवर्सिटी केरला वाली है, दक्षिण भारत की है। वहाँ पे एज क्या रहे हैं? डिपार्टमेंट ऑफ हेड, एचओडी रहे। आगे कहा जाता है आप government school of India Chennai की कला जो है सलाहकार समिति के सदस्य भी रहे हैं। कौन? के माधव मेनन। के माधव मेनन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चेन्नई वाला जो है उसके कलाकार समिति के सदस्य भी रहे हैं और उसके सलाहकार सदस्यों में शुमार रहे। आगे बात करते हैं कि माधव मेनन चित्रकला आर्ट गैलरी थिरुवनंतपुरम के निर्देशक पद पे भी कार्य किए हुए हैं, यानी थोड़ा सा अच्छा कार्यशैली इनका रहा है। आगे बात करते हैं कि माधव मेनन ने वास्तविक संसार को निजी शैली के द्वारा अभिव्यक्त करने का काम किया। तो वास्तविकता में जो संसार में दिखाई दे रहा है उसको ये जो है निजी शैली के रूप में दर्शाने का काम करते हैं। नाम क्या है? के माधव मेनन। आगे बात करें के माधव मेनन की तकनीकी कैसी है, तो सरल और आकृतिम रही है इनकी तकनीकी, सरल और आकृतिम रही है इनकी तकनीकी। आगे बात करते हैं मित्रों, अगला पॉइंट आएगा आपकी शैली पे परोक्ष या अपरोक्ष रूप से चीन, जापान और मुगल कला का भी प्रभाव दिखाई देता है। तो चीनी, जापानी के साथ साथ मुगलिया कला भी यहाँ पे हावी होती है के माधव मेनन के तकनीकियों में। इनकी अच्छी रचनाओं में वाटर लिली और बकरी चारागाह है, याद रखना। इनका प्रिय माध्यम क्या रहा है, तो ये जल रंग में काम करते थे। भारत में जल रंग की शुरुआत कब से होती है, तो आप जानते हैं कि ये बंगाल शैली से होती है। बंगाल शैली में आवनी बाबू जो है वास चित्रण यानी जल चित्रण के जन्मदाता माने जाते हैं।
आगे बात करते हैं, अगला पॉइंट आता है मित्रों कि जो है के माधव मेनन ने कला की जो शिक्षा है वो अवनी बाबू और अवनी बाबू के साथ साथ नंदलाल बोस के निर्देशन में प्राप्त की है। तो अवनी बाबू और नंदलाल बोस इनके कलागुरु रहे हैं, उसी के निर्देशन में जो है के माधव मेनन ने कला की शिक्षाएं ग्रहण की हैं। आगे बात करते हैं, आप चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं, अच्छे चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। प्रमुख चित्रों की बात करें तो वाटर लिली यानी जल कुमुदिनी, कुमुदिनी, जल कुमुदिनी अच्छी रचना है। उसके साथ जो है बकरी चारागाह भी इनकी अच्छी रचनाओं में शुमार है। अगर मृत्यु की बात करते हैं तो उन्नीस सौ चौरासी में इनकी दुखद मृत्यु होती है। और जो जन्म की अगर बात करते हैं तो उन्नीस सौ ग्यारह में केरला में इनका जो है जन्म होता है। ये थे आपके के माधव मेनन। नाम सुना होगा लेकिन सिलेबस में नाम शुमार नहीं है। इनकी रचना हो सकता पूछ ले या फिर हो सकता कला गुरु के बारे में पूछ ले, तो अवनी बाबू या फिर नंदलाल बोस में से कोई आंसर्स होना चाहिए, ऑप्शंस में रहेगा। अगला महत्वपूर्ण नाम अगर हम लोग बात करते हैं एक अच्छे कलाकार वीसी गुई के बारे में, भवानी चरण गुई की अगर बात करते हैं तो भवानी चरण गुई का जन्म कहाँ हुआ है? तो उन्नीस सौ दस ईस्वी में वाराणसी में वीसी गुई का जो है जन्म हुआ है। बात करें इनके शिक्षा की तो इन्होंने लखनऊ कला विद्यालय से असित कुमार हालदार और ललित मोहन सेन के निर्देशन में कला की शिक्षा ग्रहण की। ललित मोहन सेन और जो है असित कुमार हालदार, ये दोनों लोग लखनऊ कला विद्यालय के एज अ प्रिंसिपल होके रिटायर हुए हैं, यानी अपनी सेवाएं दी हैं। तो भवानी चरण गुई का जन्म पूछा जा सकता है, उन्नीस सौ दस में वाराणसी में होता है। आगे बात करते हैं वीसी गुई जो है गुई पोर्ट्रेट्स बनाते हैं, लैंडस्केप बनाते हैं, ग्राफिक आर्ट्स बनाते हैं, तो इसके लिए इन्हें जो है ख्याति प्राप्त है। भवानी चरण गुई के कला यात्रा पे राजस्थानी ललित कला अकादमी द्वारा उन्नीस सौ पंचानबे ईस्वी में एक लघु फिल्म भी बनाई गई। तो राजस्थान ललित कला अकादमी के द्वारा उन्नीस सौ पंचानबे में एक छोटी सी फिल्म यानी लघु फिल्म यानी चित्रित फिल्म किसने बनाई है? तो वो भवानी चरण गुई की कला यात्राओं पे बनी हुई फिल्में हैं, जिसमें आप जानते हैं शिव तांडव हो, मीरा का विस्मान हो, रासलीला हो, बुद्ध निर्माण हो, शकुंतला हो, माउंटेन एस्केप हो, लक्ष्मी का जन्म हो, काली हो, बसंत भित्ति चित्र हो, ऐसा दृश्य जो है वीसी गुई के द्वारा बनाया जाता है। मोनोग्राफ तथा छह चित्रों का एक पोर्टफोलियो प्रकाशित किया गया था। तो मोनोग्राफ और छह चित्रों का एक पोर्टफोलियो किसने जो है सभी के समक्ष लाए थे? भवानी चरण गुई जी लाए थे, जिनका जन्म उन्नीस सौ दस में वाराणसी में होता है। मित्रों, दृश्य एक एक याद होना चाहिए, एक एक रचना आपको दिमाग में बैठ जानी चाहिए, इसलिए जो है हम बार बार नाम लेते रहे। बहुत सारे लोग अभी तुरंत कमेंट करना स्टार्ट करेंगे कौन सी बुक थी, कौन सी बुक से आप पढ़ा रहे हैं। अरे मित्रों, कंटेंट पे ध्यान दो, कंटेंट ज़्यादा ज़रूरी है, बुक्स ज़रूरी नहीं है। बुक्स का तो भंडार है अपने पास, हम कितने बुक्स का नाम बताएं।
कल इसीलिए हमने जो है दस के डोज में सभी बुक्स आपको दिखा दी जो हमने पढ़ी हैं, पढ़ रखी हैं, जिस पे हम काम करते हैं। अगला पॉइंट कह रहा है भवानी चरण गोई का प्राकृतिक दृश्यांकन प्रिय विषय रहा है, जिसमें व्यवस्थित संयोजन और सौम्य रंग योजना जो है अद्वितीय मानी जाती है। आगे बात करें, भवानी चरण गोई ने राजस्थान के जनजीवन को जलहितों के यूरोपीय यथार्थवाद पद्धति द्वारा नए रूप में जो है अभिव्यक्ति कर दी है और पेंसिल और तैल रंगों से भी चित्रण का कार्य अच्छे से भवानी चरण गोई ने कर दिया है। तो पेंसिल और तैलीय रंगों से किसने कार्य किया है? भवानी चरण गोई ने किया है, जिनका जन्म उन्नीस सौ दस में वाराणसी में होता है। अभी एक कलाकार के बारे में आपने देखा था, वाराणसी में उनका मृत्यु हुआ था। वाराणसी मतलब बनारस। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी का जो है निधन हुआ था बनारस में। आगे बात करते हैं, अगला पॉइंट आता है पेंटिंग नाइफ से पैच पद्धति को बखूबी प्रयोग करने का काम किसका रहा है? तो पेंचिंग नाइफ से जो है पैंच पद्धति में बढ़िया से चित्रों को बनाने का काम या फिर प्रयोग करने का काम किसका रहा है? भवानी चरण गोई का रहा। आगे बात करें प्रमुख चित्रों की, तो शिव तांडव बहुत अच्छी रचना है, राधा कृष्ण अच्छी रचना है, रासलीला बहुत अच्छी रचना है, मीरा का विश्वान बहुत अच्छी रचना है, बुद्ध निर्माण की बात करें बहुत अच्छी रचना है, शकुंतला जैसे चित्र किसके हैं? तो आपको याद रखना होगा कि वो जो है बीसी गुई की हैं। आगे बात करते हैं तो माउंटेन स्केप की बात को रचना किसकी है? तो ये भी आपको बीसी गुई के साथ लगाना होगा। लक्ष्मी का जन्म अगर पूछा जाए तब भी आपको बीसी गुई लगाना होगा। काली रचना पूछा जाए बीसी गुई लगाना, और वसंत भित्ति चित्रों की अगर बात होती है तो उसमें भी आपको बीसी गुई यानी भवानी चरण गुई का नाम लेना होगा। जिसके कलागुरु कौन रहे हैं? तो आप जानते हैं कि असित कुमार हालदार और ललित मोहन सेन के निर्देशन में इन्होंने कला शिक्षा ग्रहण की है। तो ये बात हम लोग भवानी चरण गोई की कर रहे थे। भवानी चरण गोई का जन्म जो है उन्नीस सौ दस में होता है वाराणसी में, और मृत्यु जो है उन्नीस सौ अट्ठानवे के आसपास हो जाती है। तो ये बात बीसी गोई की थी। बीसी गोई के बाद हम लोग बहुत महत्वपूर्ण कलाकार का नाम देखेंगे, रामगोपाल विजयवर्गीय। उन्नीस सौ पाँच में जन्म, दो हज़ार तीन में इनकी मृत्यु हो जाती है। रामगोपाल विजयवर्गीय का जन्म कहाँ पे हुआ? तो राजस्थान के बालोर ग्राम में जो है रामगोपाल विजयवर्गीय का जन्म होता है उन्नीस सौ पाँच में। आगे बात करते हैं इन्होंने कला की शिक्षा कहाँ से ग्रहण की? तो जयपुर कला विद्यालय से इन्होंने कला की शिक्षा ग्रहण की और ये इस विद्यालय के प्रथम छात्र भी थे। कौन? रामगोपाल विजयवर्गीय। किस कॉलेज के? जयपुर कला विद्यालय के पहले छात्र हैं। आगे बात करते हैं आपकी कला में तीन शैलियाँ आती हैं। पहली शैली जो है राजस्थानी शैली होती है, दूसरी जो है बंगाल है और तीसरी जो है अजंता का प्रभाव दिखाई देता है। तो इन तीनों शैलियों का, बंगाल, अजंता और राजस्थानी शैली का प्रभाव किसके चित्रों में दिखाई देता है? रामगोपाल विजयवर्गीय के चित्रों में दिखाई दे जाता है। आगे बात करते हैं, इन्होंने सर्वाधिक वास चित्र भी बनाए हैं। वास चित्रण मतलब धुलाई से चित्रण किया जाए वो है आपका वास चित्रण। और आप जानते हैं वास चित्रण का जन्मदाता भारत में कौन है? अवनी बाबू है।
और आगे बात करते हैं मित्रों, कहा जाता है राजस्थान में वास शैली का प्रथम चित्रकार कौन है? तो रामगोपाल विजयवर्गीय ही माने जाते हैं कि पहले चित्रकार हैं वास शैली के। विजयवर्गीय की जीवनी जो है रूपांकर नाम से भी जानी जाती है। तो रूपांकर नाम से किसकी जीवनी छपी है, यानी ऑटोबायोग्राफी छपी हुई है, तो वो है रामगोपाल विजयवर्गीय की। अगला पॉइंट आता है मित्रों, अगला पॉइंट आपसे कह रहा है कि राजस्थानी चित्रकला और अभिसार निशा की क्या है? तो अभिसार निशा और जो है राजस्थानी चित्रकला पुस्तकें हैं। किसकी पुस्तकें हैं? रामगोपाल विजयवर्गीय की। रामगोपाल विजयवर्गीय की अच्छी पुस्तकें भी रही हैं अभिसार निशा और राजस्थानी चित्रकला। आगे बात करें तो रामगोपाल विजयवर्गीय को राजस्थान का पहला चित्रकार भी माना जाता है। जैसे जयपुर कला विद्यालय के पहले जो है शिक्षक रहे, छात्र रहे हैं, ऐसे जो है पहले चित्रकार माने जाते हैं रामगोपाल विजयवर्गीय राजस्थान के। आगे बात करते हैं, रामगोपाल विजयवर्गीयों को रंगों और रेखाओं का जादूगर भी कहा जाता है। तो रंग और रेखाओं का जादूगर कौन है? रामगोपाल विजयवर्गीय हैं, जो राजस्थान के पहले चित्रकार माने जाते हैं और जयपुर कला महाविद्यालय के भी पहले कलाकार के रूप में इन्हें ख्याति प्राप्त है। आगे बात करते हैं, अगला पॉइंट आता है जो है इनको बंगाल शैली का कलाकार कहा जाता है और इन्हें जो है कलाविद की उपाधि भी प्राप्त हो चुकी है। आगे बात करें, ये छायावादी कवि और लेखक के रूप में भी जाने जाते हैं। तो छायावादी कवि हों, लेखक हों, उसके साथ चित्रकार हों, कौन फेमस है? तो ऐसा नाम आपको याद रखना होगा रामगोपाल विजयवर्गीय के साथ। अगली चित्र श्रृंखलाएं इनकी हम बात करते हैं तो बहुत अच्छी अच्छी हैं। जैसे आप देखें तो अभिज्ञान शकुंतलम श्रृंखला है, बहुत अच्छी है। किसकी है? रामगोपाल विजयवर्गीय की है। कुमार सम्मोहन की बात हो, ऐसी श्रृंखला भी रामगोपाल विजयवर्गीय की है। मेघदूत श्रृंखला हो, गीत गोविंद हो या फिर उमर खय्यम जैसी चित्र श्रृंखलाएं हों, किसकी हैं? तो ये सारी की सारी रचनाएं आपको रामगोपाल विजयवर्गीय के साथ आंसर्स लगाना होगा। जबकि चित्रों की अगर बात होती है तो राधा का श्रृंगार जो सिल्क माध्यम में बनाया गया है, ऐसा चित्र किसका है? तो ये चित्र आपको छायावादी कवि और लेखक के साथ साथ चित्रकार रामगोपाल विजयवर्गीय का है। सत्य अहिंसा और गांधी जी की अगर बात होती है, किसकी रचना है? रामगोपाल विजयवर्गीय की है। तीन पनिहारिन की बात हो, तीन महिलाओं की बात हो, रागनी तोड़ की बात हो, चंवर धावनी की बात हो, तोता की मंत्रणा की बात हो या फिर नाग पूजा जैसी अच्छी रचनाओं की अगर बात होती है तो आपको नाम एक ही याद रखना होगा, वो नाम होगा आपका बढ़िया छायावादी कवि लेखक के रूप में जाने जाने वाले, उसके साथ एक अच्छे चित्रकार जिनका नाम रामगोपाल विजयवर्गीय पड़ता है। तो इन्हें आपको अच्छे से याद रखना होगा, तब जाके आपका काम बन पाएगा। मित्रों, काम बनाने का मतलब यहाँ एक ही है कि आप एक बटा एक सौ अड़तालीस में रहें, बस ये हमारे कहने का तात्पर्य है, बाकी कोई दूसरा तात्पर्य ना निकाला जाए। उम्मीद है सब कुछ बढ़िया होगा, समझ में आया होगा। ये चारों नाम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, एक से दो प्रश्न आने की प्रबल संभावनाएं हैं, इसलिए आपको कराया गया। बाकी आपके सिलेबस में तो नाम किसी का भी नहीं दिया गया है। यहाँ पर जो सिलेबस है उसमें बस दस बारह नाम आपको दिखाई देते होंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं सुन में, तब तक के लिए दिल से सैल्यूट, जय हिंद।